हेलो दोस्तों, क्या हाल है, कैसे हो आप लोग? भाई लोगों, अभी क्या है कि कुवैत में जो बायोमेट्रिक का एक प्रोग्राम चल रहा है, उसके क्या-क्या फ़ायदे हैं और सरकार क्यों कराना चाहती है, मैं उसके बारे में आपको पूरा डिटेल के साथ में बताऊंगा और हर आदमी को ये कराना ज़रूरी है। और मेरी जानकारी अच्छी लगे तो कृपया करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, जो भाई लोग चैनल में नए हैं, क्योंकि ये अब ये क्या है कि सरकार का जो है कि इसको बायोमेट्रिक का पहला लक्ष्य क्या है कि बिल्कुल एक तो सटीकता और दूसरा धोखाधड़ी को रोक रोकथाम करना है। धोखाधड़ी की रोकथाम कैसे होगी, अब मैं आपको बताता हूँ। अब जब हम लोग क्या है कि जो यहाँ के जो general department of criminal evidence में एविडेंस के निर्देशक ब्रिगेडियर नाइफ अल मुतरी ने व्यक्तियों की पहचान और उसको रजिस्ट्रेशन बायोमेट्रिक डेटा का के ऊपर में बिल्कुल भी एक जो प्रकाश डाला है कि एक मतलब बायोमेट्रिक जो होता है इसके किस लिए मतलब करण आगे एक बड़ी बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट अन्य तकनीकों तक आगे बढ़ रही है, क्योंकि इसमें टेक, टेक्निकल जो है वो और आगे बढ़ रहे हैं, ताकि मतलब किसी के साथ उन्होंने कहा है कि शुरुआती पहचान जैसे जो होता था, फोटो होती थी, मोहर वाले कागज के दस्तावेज, तो इसमें क्या है कि धोखाधड़ी बहुत ज़्यादा हो जाती थी। अब ये जो है फिंगरप्रिंट, फिंगरप्रिंट तो एक मतलब आदमी का जो है फिंगर चेंज जल्दी नहीं हो सकता है, लेकिन अब आज के टाइम में ऐसी टेक्नोलॉजी आ गई है कि आदमी को बहुत से आदमी लोग अपना सर्जरी वगैरह करा के फिंगर भी चेंज करा लेते हैं। तो अब फिंगरप्रिंट की शुरुआत ने एक महत्वपूर्ण चिन्हित किया है, लेकिन मैनुअल खोज समय लेने वाली है। कंप्यूटरीकृत प्रणालियों के आगमन के साथ नागरिकों और प्रवासियों के फिंगरप्रिंट इलेक्ट्रॉनिक तरीके से लिए जाएंगे। इलेक्ट्रॉनिक तरीके में क्या होगा, इसमें जो है हमारे एक तो फिंगर लिए जाएंगे, दूसरा हमारे आंखों का रेटिना का भी जो है बायोमेट्रिक किया जाएगा। तो वो हमारे जो हमारे जो है जैसे ही हम आंखों उसके कैमरे के सामने जाएंगे तो हमारा आंखों का जो रेटिना का है वो भी स्कैन होगा, तो उससे पता चल जाएगा कि ये असली व्यक्ति है या डुप्लीकेट है। तो अगर कोई फर्जी अगर किसी ने किया है तो उससे पहचान हो जाएगी कि ये जो है उसके नाम से किसी दूसरे आदमी ने फर्जी, तो इससे आप लोग धोखाधड़ी से बच सकते हैं। तीसरी क्या है कि डीएनए, हमारा वॉइस का भी सैंपल अभी उसमें हम वॉइस का सैंपल भी लिया जा रहा है। तो इससे क्या होगा कि ऐसे अगर ये सारे जो हो जाएंगे तो इसमें आदमी के साथ में धोखाधड़ी नहीं हो पाएगी, क्योंकि आदमी मान लो सर्जरी करा के उसने फिंगर भी अपने चेंज कर दिए, आंख में कोई प्रॉब्लम आ गई, ऑपरेशन हो गया या कुछ हो गया, उसको चेंज कर दिया, कुछ हो गया या क्षतिग्रस्त हो गई, कुछ हो गया, तो उस लेकिन हमारा जो वॉइस का डाटा है वो भी उसमें सेव है। तो कोई इंसिडेंट हो जाता है, कुछ हो जाता है या कैसे भी करके, तो वो भी एक वॉइस के थ्रू जो है <clears throat> उसमें पकड़ में आ सकता है कि ये जेन्युइन आदमी है या नहीं। इसलिए बायोमेट्रिक फिंगर बहुत ही कराना ज़रूर। अठारह साल से ऊपर के जितने भी व्यक्ति हैं सबके लिए मैंडेटरी है बायोमेट्रिक फिंगर कराना, समझ गए। यह प्रक्रिया पूरी नहीं की है जिन लोगों ने, उन लोगों के लिए मुसीबत, उनके जितने भी कार्ड हैं वो निलंबित कर दिए जाएंगे और वो मतलब उनके जितने भी लेन देन हैं वो सारे बंद कर दिए जाएंगे अगर इकतीस दिसंबर तक ये काम नहीं कराया तो। इसलिए मेरी सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि इकतीस दिसंबर तक आप लोग अपना ये बायोमेट्रिक प्रक्रिया पूरी करा लें। इसके बाद में इसकी समय सीमा है जो वो नहीं बढ़ाई जाएगी। जानकारी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। धन्यवाद।